आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ, Hindi CourseB की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग एक से कविता अग्निपथ के MCQ. और कक्षा नौ के पाठ्यक्रम से संबंधित नोट्स प्राप्त करने के लिए आप मेरी Website पर विजिट कर सकते हैं। Website है www.madhukalash.in। प्रश्न एक, प्रस्तुत कविता के कवि का नाम लिखिए। क सियाराम शरण गुप्त, ख हरिवंश राय बच्चन, ग अरुण कमल, घ सुमित्रा नंदन पंत। और इसका सही उत्तर है ख हरिवंश राय बच्चन। प्रश्न दो, कविता का मूल भाव क्या है? क वैभवपूर्ण जीवन, ख जीवन में निरंतर संघर्ष करना, ग पीछे मुड़कर देखना, घ गरीबों की सेवा करना। और इसका सही उत्तर है ख जीवन में निरंतर संघर्ष करना। प्रश्न तीन, अग्निपथ कविता में कवि ने कैसे जीवन के बारे में बताया है? क वैभवपूर्ण जीवन, ख सहज जीवन, ग संघर्षमय जीवन, घ आडंबरहीन जीवन। और इसका सही उत्तर है ग संघर्षमय जीवन। प्रश्न चार, कवि के अनुसार अग्निपथ का क्या अर्थ है? क जिस रास्ते पर आग लगी हो, ख संघर्षपूर्ण जीवन, ग आग से सना हुआ रास्ता, घ इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ख संघर्षपूर्ण जीवन। प्रश्न पाँच, कवि मनुष्य को किस बात की शपथ लेने के लिए कहता है? क कभी ना रुकने की, ख कभी ना थकने की, कभी ना रुकने की और कभी पीछे मुड़कर ना देखने की, ग लक्ष्य को ना भूलने की, घ कभी काम ना करने की। और इसका सही उत्तर है ख कभी भी ना थकने की, कभी ना रुकने की और कभी पीछे मुड़कर ना देखने की। प्रश्न छः, कवि मनुष्य को किसी से सहायता या सुख की अपेक्षा न रखने की बात क्यों कह रहा है? क ताकि वह दूसरों पर आश्रित न रहकर स्वयं अपने बलबूते पर आगे बढ़ सके, ख ताकि उसका स्वाभिमान कायम रहे, ग ताकि वह मेहनती बन सके, घ ताकि वह अपमानित न हो। और इसका सही उत्तर है क ताकि वह दूसरों पर आश्रित न रहकर स्वयं अपने बलबूते पर आगे बढ़ सके। प्रश्न सात, कवि के अनुसार मनुष्य की असली परीक्षा कब होती है? क जीवन के अंत में, ख कठिन समय में, ग परीक्षा भवन में, घ इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ख कठिन समय में। प्रश्न आठ, कविता में वृक्ष शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? क स्वार्थी मनुष्यों के लिए, ख कठिन समय में मदद करने वालों के लिए, ग आलसी मनुष्यों के लिए, घ इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ख कठिन समय में मदद करने वालों के लिए। प्रश्न नौ, कवि के अनुसार कौन से मनुष्य अंत में अपनी मंजिल को हासिल कर लेते हैं? क कठिन समय में हार मानने वाले, ख जीवन में हमेशा दूसरों पर निर्भर रहने वाले, ग कोशिश न करने वाले, घ किसी भी परिस्थिति में हार न मानने वाले। और इसका सही उत्तर है घ किसी भी परिस्थिति में हार ना मानने वाले। प्रश्न दस, एक पत्र छाह भी मांग मत पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। क, दूसरों से किसी भी प्रकार की सहायता की आशा ना रखना। ख, दूसरों के भरोसे ना रहना। ग, दूसरों के बल पर आगे बढ़ना। घ, इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है दूसरे से किसी भी प्रकार की सहायता की आशा न रखना। प्रश्न ग्यारह, इस कविता के अनुसार किस प्रकार का मनुष्य पूजनीय है? क, आलसी और असफल व्यक्ति। ख, दृढ़ संघर्षी और परिश्रमी व्यक्ति। ग, मूर्ख और अहंकारी व्यक्ति। घ, अमीर और पढ़ाकू व्यक्ति। और इसका सही उत्तर है ख, दृढ़ संघर्षी और परिश्रमी व्यक्ति। प्रश्न बारह, दूसरों की सहायता लेने से कवि क्यों मना करता है? क, यदि हम दूसरों की सहायता लेंगे तो हमारी संघर्ष करने की शक्ति कम हो जाएगी। ख, ऐसा करने से कवि के स्वाभिमान को ठेस पहुंचती है। ग, यदि हम दूसरों की सहायता लेंगे तो हमें भी उनकी सहायता करनी पड़ेगी। घ, दूसरों की सहायता असहाय लोग ही ले सकते हैं। और इसका सही उत्तर है क, यदि हम दूसरों की सहायता लेंगे तो हमारी संघर्ष करने की शक्ति कम हो जाएगी। प्रश्न तेरह, छाया मांगने का क्या अर्थ है? क, ठंडक मांगना। ख, छाह में बैठने की अनुमति मांगना। ग, सुख सुविधा चाहना। घ, धन दौलत की सहायता चाहना। और इसका सही उत्तर है ग, सुख सुविधा चाहना। प्रश्न चौदह, कवि ने छाह मांगने से क्यों मना किया है? क, छाह घनी नहीं है। ख, कभी भी छाया प्रिय नहीं है। ग, छाया में आलस आता है। घ, संघर्ष के बीच सहारे की जरूरत नहीं है। और इसका सही उत्तर है घ, संघर्ष के बीच सहारे की जरूरत नहीं है। प्रश्न पंद्रह, कौन सा मनुष्य अपनी मंजिल को हासिल कर लेता है? क, कठिन समय में हार मानने वाला। ख, जीवन में हमेशा दूसरों पर निर्भर रहने वाला। ग, जीवन के अंत में हार मानने वाला। घ, किसी भी परिस्थिति में हार न मानने वाला। और इसका सही उत्तर है घ, किसी भी परिस्थिति में हार न मानने वाला। प्रश्न सोलह, कविता में शब्दों की पुनरावृत्ति बार बार क्यों की गई है? क, बात पर जोर देने के लिए। ख, मनुष्य को आगे बढ़ने की प्रेरणा देने के लिए। ग, सुर लय ताल बनाए रखने के लिए। घ, इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ख, मनुष्य को आगे बढ़ने की प्रेरणा देने के लिए। प्रश्न सत्रह, कवि के अनुसार मनुष्य के कठिन समय में यदि कोई मदद का हाथ बढ़ाता है तो उसे क्या करना चाहिए? क, कठिन समय में मदद ले लेनी चाहिए। ख, कठिन समय में किसी की मदद नहीं लेनी चाहिए। ग, उसका हाथ थाम लेना चाहिए। घ, इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ख, कठिन समय में किसी की मदद नहीं लेनी चाहिए। प्रश्न अठारह, कवि के अनुसार जीवन में कौन सफल होता है? क, कठिन समय में मदद लेने वाला। ख, कठिन समय में हार मानने वाला। ग, जीवन के हर मोड़ पर दूसरों पर निर्भर रहने वाला। घ, हमेशा मेहनत करने वाला। और इसका सही उत्तर है घ, हमेशा मेहनत करने वाला।
प्रश्न उन्नीस, कवि के अनुसार कठिन रास्ते पर चलने का फैसला करने वाले मनुष्य को क्या प्रतिज्ञा करनी चाहिए? क, वह कभी नहीं थकेगा। ख, वह कभी रुकेगा नहीं। ग, वह कभी पीछे मुड़कर नहीं देखेगा। घ, उपरोक्त सभी। और इसका सही उत्तर है घ, उपरोक्त सभी। प्रश्न बीस, किसका संघर्ष दूसरों के लिए प्रेरणादायक होता है? क, कठिन समय में हार मानने वाले का। ख, जीवन में हमेशा दूसरों पर निर्भर रहने वाले का। ग, जीवन के अंत में हार मानने वाले का। घ, किसी भी परिस्थिति में हार ना मानने वाले का। और इसका सही उत्तर है घ, किसी भी परिस्थिति में हार ना मानने वाले का। प्रश्न इक्कीस, मुड़ने का तात्पर्य क्या है? क, यादों में लौटना। ख, मंजिल प्राप्त करना। ग, मंजिल प्राप्त किए बिना लौटना। घ, थक जाना। और इसका सही उत्तर है ग, मंजिल प्राप्त किए बिना लौटना। प्रश्न बाईस, शपथ का क्या अर्थ है? क, पथ। ख, प्रतिज्ञा। ग, परिश्रम। घ, कामना। और इसका सही उत्तर है ख, प्रतिज्ञा। प्रश्न तेईस, मनुष्य को लक्ष्य की ओर बढ़ने के लिए कवि ने क्या प्रेरणा दी है? क, अथक परिश्रम करने की। ख, काम से जी चुराने की। ग, थक कर रुक जाने की। घ, विचलित ना होने की। और इसका सही उत्तर है क, अथक परिश्रम करने की। प्रश्न चौबीस, कविता के अनुसार मनुष्य में किस प्रकार की विशेषता है? क, सफलता पाने के लिए अंतिम समय तक प्रयास करना। ख, कठिन परिस्थितियों में भी संघर्ष करते रहना। ग, जीवन की कठिनाइयों को सरल बना लेना। घ, सभी। और इसका सही उत्तर है घ, सभी। प्रश्न पच्चीस, कविता में कवि किसे संबोधित कर रहा है? क, कायर व्यक्ति को। ख, जीवन की राह में बढ़ते परिश्रमी व्यक्ति को। ग, आलसी व्यक्ति को। घ, ताकतवर व्यक्ति को। और इसका सही उत्तर है ख, जीवन की राह में बढ़ते परिश्रमी व्यक्ति को। प्रश्न छब्बीस, पथ का पर्यायवाची छांट कर लिखिए। क, राह। ख, छाह। ग, चाह। घ, मार्ग। और इसका सही उत्तर है घ, मार्ग। प्रश्न सत्ताईस, कवि मानव को थकने और थमने से क्यों मना करता है? क, क्योंकि लक्ष्य पाने के लिए निरंतर परिश्रम जरूरी है। ख, क्योंकि थकना व थमना कायरता है। ग, क्योंकि ऐसा करने से लक्ष्य में बाधा आती है। घ, उपरोक्त सभी। और इसका सही उत्तर है क, क्योंकि लक्ष्य पाने के लिए निरंतर परिश्रम जरूरी है। प्रश्न अट्ठाईस, संघर्षमय जीवन के सुंदर रूप को कविता की किस पंक्ति में दर्शाया गया है? क, तू ना थकेगा कभी। ख, तू ना थमेगा कभी। ग, अग्निपथ अग्निपथ। घ, यह महान दृश्य है। और इसका सही उत्तर है घ, यह महान दृश्य है। प्रश्न उनतीस, कवि ने कविता में वृक्ष शब्द किसके लिए प्रयोग किया है? क, स्वार्थी मनुष्यों के लिए। ख, आलसी मनुष्यों के लिए। ग, कठिन समय में मदद करने वालों के लिए। घ, इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ग, कठिन समय में मदद करने वालों के लिए। प्रश्न तीस, कवि के अनुसार महान दृश्य क्या है? क, कठिन समय में भी आगे बढ़ते हुए मनुष्यों को देखना। ख, महान व्यक्तियों के दर्शन करना। ग, जीवन के अंत में हार मानने वालों को देखना। घ, इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है क, कठिन समय में भी आगे बढ़ते हुए मनुष्यों को देखना।
मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।